किसान साथियों नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर अनिल कुमार्तियागी और आप सब का हर्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान चैनल में किसान साथियों जब से मैंने नीम्बू की तीन वीडियो डाली है तब से एक बात चर्चा का विशे है कि क्या बीजू पोदे ही सही है जी हाँ आपने सही सुना बीजू पोदे ही नीम्बू के सबसे अच्छे होते हैं साथ आपने पहली वीडियो बहुत लंबी हो गई थी उनमें ध्यान से नहीं सोचा इसलिए मैंने ये निर्ने लिया है कि इस बात को और सुद्रड रूप से रखने के लिए मैं इन तीनों वेग्यानिकों की बाते सुनवाता हूँ और मैं इस वीडियो में दो भाग होंगे इस पहले भाग में आप ये सुनिए कि ये वेग्यानिक क्या कह रहे हैं जब मैंने इन से तीनों से एक सवाल पूछा कि नीम्बू की नरसरी तयार करने में बीजू पोदे ही क्यों होते हैं यानि बीज का इस्तेमाल क्यों करते हैं? आईए, सुनिए, ये क्या कह रहे हैं? ये संकरिक पवदावता है, उसको निकालनी की प्त्रकृया है, वो नरसल्य में की जाती है और जो बच्चे होए पोदेवते हैं, जो अच्छे बढ़ते हैं, इनको हम ले एक समान बढ़ते हैं, तो वो हम ले new देए हैं और उससे जो अभिवद्य होते हैं, उससे जो आपो डेया जाते वो अच्छे माने जाते रही बाद आपने जो गुती कलम से या और किसी तरीके से गाफ्टिंग में बनाते हैं खास का नीबू के क्योंकि संथ्रे और मुसंदी में तो यह हम उसको बढ़ावा देते हैं ग्राफ्टिंग लेकि नीबू में इसकी ज़रुरत नहीं है क्योंकि सिुट्रस में चाहे निभू हो संध्राव मुसंवी हो इसमें जो विशानू इh तो विशानू जो ग्राफ तान्सकुक्रिसीबल पर दे तो उसको दूर रखने के लिए हम दीजू को जो होते वह नहीं हुते और इस लिए इस की लिए जो कर स 뉴के चर्फिते हैं गर्तिंग में गर्रेणव इसलिए हम इसको नहीं हमें कर सुर्फित है है। बड विकाल deze फीर के सरकते हैं हैं छो है इक पंतना इस भीज तरहीमा ईमालीय चाहाँ च्छाहना सुनल मिञारा है। करें दो करें किता है तो नभीबुन ओद थो इसदी कि यृड तो में पशेणी श्याडिकी इसमें काटे रप बड निकालना इसमें दिपकट होता है और जो है पत्ती की बीच में होता है दूसरा है कि जो संत्रा है उसका ग्रेस्टेशन की बहुत हाई होता है 20 से लगाएंगे तो उसका फर्ल हमें 8-9 साल के बाद मिलता है जब कि बड की हमा पहुतर चौते साल मिलता है नीबू में यह करके लगाओ बड़िंग करके लगाओ या बीच से लगाओ आपको तीसरे साल पूल आना सुनों जागा चाउते साल आपको फर्लेंगे इसने हम लोग इसको कंप्लिकेटर टेक्नागी तरफ बड़िंग तरफ नहीं आते हैं और बीच से इसमें चुकी इसमें पानिमरियाल जिसमें तूच उटाइब होता है तो जीस मदब प्लांक्स नेते हैं वह ऐसे पोधा बनेगा एं प्रस पॉइंट है इसमें लोग कंप्लिकेटर टेखनागी जो बड़िंग ग्रेफिंग तर नहीं जाते हैं उससे कास्ट भी बढ़ती है और उससे बहुत खाइदावत नह उसमें जो गुन आते है जिस पोधे से फल लिया है उसके जैसे गुन आते है उसमें कोई फरक नहीं दिएता है और जो पाइदा करने का ही सिपारिश करते हैं दूसरा एक फाइदा ऐसा रहता है उसका उसके जड़े मजबूद रहती है और इसका पेड़ भी बढ़ा होता है और ज्यादा दिन तक टिकता है इसलिए अपन जो है विजो से ही उसका उपने सुना डॉक्टर आईपी सिंग और डॉक वैज्यानिक हैं दोनों परधान वैज्यानिक हैं और डॉक्टर दिनेश पेठंकर को जो डॉक्टर पंजाव राओ देशमुक अकोला में कृषी विद्यापीट अकोला में एक होटी कल्चरिस्ट हैं सीनियर होटी कल्चरिस्ट हैं मैं यह नहीं कहता कि गुट्टी के पोदे खराब होते हैं लेकिन अगर आपने ध्यान से सुना होगा डॉक्टर दिनेश पेठंकर को उन्होंने बताया है गुट्टी और जो आपके यह ग्राफ्टिंग के पोदे होते उनकी उमर बीजू पोदे से लगभग आधी होती है उनमें रोग जादा आता है उनमें इतनी उनका तना और उनकी जड़े इतनी मजबूत नहीं होते हैं यह अनुसंधान के आधार पर कहा है अब आपने ध्यान से सुना होगा कि इसमें उन्होंने एक सब्द का इस्तेमाल गया लगभग तीनों वग्यानिकों ने पोली एमब्राइनी क्या है यह पोली एमब्रा आया है किसी ने कि जो गुट्टी के पोदे तयार होते हैं वो कलकटा में ही क्यों होते हैं? क्या और कहीं तयार नहीं हो सकते? यह बाते आपके लिए जानना बहुत चुरूरी है और मैं इन सब बातों को क्लेरिफाई करूंगा इसी के लिए मैं आप से रिक्वेस्ट करूं नमस्कार जै हिंद जै भारत लेकिन इस वीडियो का दूसरा भाग देखना नहीं भूलिए